Good morning class. In today's maths class our topic is division. In the previous videos we discussed about the long division method, two digit, three digits uh, के टेबल्स को लिखना और उससे किस तरह से बड़े नंबर्स को डिवाइड करना। But right now we are talking about the division by multiples of ten, hundred, thousand and ten thousand and so on. यानी लॉन्ग डिवीज़न है बट डिवाइड जो करना है वो टेन से, हंड्रेड से, थाउजेंड से या टेन थाउजेंड से करना है। इस तरह की डिवीज़न में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और हम अपने डिवाइड को इजीली कर पाते हैं, है ना, इजीली विदाउट डिवीज़न, मतलब डिवाइड नहीं भी करते हुए हम इसमें से अपने क्विटेंट एंड रिमाइंडर को निकाल लेते हैं। जिस तरह से हमने मल्टीप्लिकेशन किया था ten, hundred, thousand and so on में, जहाँ में हमें पूरा मल्टीप्लाई करना नहीं पड़ता और हम कर पा रहे थे कि how to multiply. Same process यहाँ भी है बट यहाँ हमें मल्टीप्लाई की जगह डिवीज़न करना है। तो सबसे पहली बात जो यहाँ जानने वाली है कि जब हम किसी नंबर को डिवाइड करते हैं तो उसमें मेरे पास डिविडेंड होता है, डिवाइज़र होता है, क्विटेंट होता है और रिमाइंडर होता है। तो डिवीज़न, डिविडेंड ये जो लॉन्ग नंबर होता है जिससे हम डिवाइड करते हैं, जिसको हम डिवाइड करते हैं, और डिवाइज़र जिससे हम डिवाइड करते हैं। यहाँ पे जो हमारा डिवाइज़र है वो या तो टेन होगा, हंड्रेड होगा, थाउजेंड होगा या टेन थाउजेंड होगा या उससे ज़्यादा के डिजिट होंगे। तो डिवीज़न में अगर हम किसी नंबर को, एनी नंबर जिसको भी हम टेन से डिवाइड करते हैं, तो उसमें हमारे जितने भी डिजिट होते हैं उसमें वंस के डिजिट को अगर हम छोड़ दें तो वो बाकी सारा क्विटेंट होता है और वंस का डिजिट हमारा रिमाइंडर होता है। क्यों? क्योंकि हम जब टेन से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास एक ज़ीरो है, यानी हमारा जो रिमाइंडर आएगा वो वन आएगा। ओके, इसी तरह से जब हम किसी नंबर को हंड्रेड से डिवाइड करते हैं तो सारे डिजिट सिर्फ टेंस और वंस के प्लेस को छोड़ दिया जाए तो वो क्विटेंट होंगे और जो हमारे रिमाइंडर पर जो होंगे वो दो डिजिट रह जाएंगे, क्योंकि हमारा जो डिवीज़न, जो इस नंबर से हम डिवाइड करें वो हंड्रेड, उसमें हमारे दो ज़ीरो है, यानी डिजिट्स में दो ज़ीरो है। सेम इसी तरह से जब हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो हमारे हंड्रेड, टेंस और वंस के नंबर रिमाइंडर हो जाएंगे और बाकी जितने भी डिजिट्स होंगे वो क्विटेंट हो जाएंगे। अगेन अगर हम टेन थाउजेंड से करेंगे तो हमारे जो वंस, टेंस, हंड्रेड और थाउजेंड के डिजिट्स हैं वो रिमाइंडर हो जाएंगे और बाकी जो डिजिट्स बचेंगे वो हमारा क्विटेंट हो जाएगा। और इसी तरह से हम टेन थाउजेंड से करें, लाख से करें, सो ऑन करें, इसी तरह से होगा। जितने भी डिजिट्स हमारे जिस नंबर से हम डिवाइड कर रहे हैं वहाँ पे जितने ज़ीरो होंगे उतने ही डिजिट्स हमारे रिमाइंडर में आएंगे और बाकी सारे हमारे क्विटेंट में आएंगे। अब चलिए कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू इस पर ध्यान देते हैं कि how to divide. पहला मेरा नंबर है seven thousand one hundred forty six, इसको हमको किससे डिवाइड करना है? टेन से। तो ये जो सिक्स है वंस का, ये हमारा हो जाएगा रिमाइंडर।
क्योंकि जो हमारा डिवीज़न जिससे हम डिवाइड करें वो है टेन और यहाँ पर है वन ज़ीरो। बाकी ये जो बच गए सेवन वन फोर यानी सेवन हंड्रेड फोर्टीन, ये हमारा हो गया क्विटेंट। क्लियर। नेक्स्ट हमको डिवाइड करना है eighty thousand three hundred forty five, किससे? हंड्रेड से। हंड्रेड के डिजिट पे दो ज़ीरो, तो ये वंस और टेंस का डिजिट रिमाइंडर, यानी फोर्टी फाइव जो है ये हमारा हो गया रिमाइंडर और eight hundred three quotient. Clear. Next seventy one thousand three hundred sixty eight divided by thousand, यानी थाउजेंड में थ्री ज़ीरो है तो वंस टेंस एंड हंड्रेड यानी थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट, ये हमारा हो गया रिमाइंडर और सेवेंटी वन हमारा हो गया क्विटेंट। इजी, बिना किसी ज़्यादा टाइम के। Next six lakh thirty thousand four hundred seventy six, six lakh thirty thousand four hundred seventy six divided by ten thousand यानी four zero ones tens hundred thousand. अब यहाँ पे थाउजेंड के डिजिट पर ज़ीरो है, अब आप यहाँ पे ज़ीरो फोर सेवन सिक्स लिखें या फोर हंड्रेड सेवेंटी सिक्स लिखें, ये ज़ीरो ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पे। और हमारा जो क्विटेंट है वो हो गया सिक्सटी थ्री, क्योंकि जब आप मल्टीपल्स करेंगे चेक करने के लिए तो ये ज़ीरो अपने आप आ जाएगा कि डिजिट के पहले के ज़ीरो की कोई वैल्यू होती नहीं है ऐसे, जब तक वो किसी डिजिट के बाद में या मिडिल में ना लिखा हो। Clear. Next seventy four thousand six hundred thirty divided by ten, एक ज़ीरो, यहाँ भी एक ज़ीरो, तो यहाँ रिमाइंडर हमारा हो गया ज़ीरो और क्विटेंट हो गया हमारा सेवन फोर सिक्स थ्री यानी seven thousand four hundred sixty three. Nine lakh eighty three thousand four hundred seventy six को हमको डिवाइड करना है वन लाख से, यानी फाइव ज़ीरो है हमारे पास, one two three four, one two three four five, यानी eighty three thousand four hundred seventy six हमारा हो गया रिमाइंडर और नाइन हो गया हमारा quotient. Again two lakh twelve thousand ninety five को हमको डिवाइड करना है टेन थाउजेंड से, यानी हमारे जो डिवाइज़र है उसमें फोर ज़ीरो है, वन टू थ्री फोर, Two zero nine five. देखिए मैंने यहाँ ज़ीरो लिखा क्योंकि ज़ीरो के बाद एक डिजिट था। टू थाउजेंड नाइन्टी फाइव और हमारा जो क्विटेंट है वो है ट्वेंटी वन। क्लियर? बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी स्टेप्स हैं। इसके थ्रू आप अपने सारे डिवीज़न को आसानी से कर लेंगे। मैंने कुछ समझ दिए हैं। Thank you.